Hello everyone, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS Astrology. और ठंड बहुत ज्यादा है इसलिए मैंने सब कुछ पहना हुआ है। और आज हम बात करेंगे शादियों के बारे में, यानी 2023 में ऐसी कौन कौन सी राशियां हैं जिनकी शादी हो सकती है, यानी ऐसे कौन से लकी पर्सन हैं जिनकी शादी हो सकती है। और शादी की जब बात चलती है तो मुझे खाने की याद आती है। कितने अच्छे अच्छे खाने बनते हैं शादियों में, लेकिन मोस्टली मैं शादियों में नहीं जाता हूँ। वो इसलिए नहीं जाता हूँ कि खाना पड़ेगा, खाऊंगा तो बीमार हो जाऊंगा, इसलिए बहुत कम जाता हूँ। लेकिन खाना मुझे बहुत अच्छा लगता है। देखो कैसी बातें हैं, कैसी अजीब बातें हैं। चलिए बातें बातें करते रहेंगे, लेकिन अब स्टार्ट करते हैं हम अपनी भविष्यवाणी। और जैसा मैं बोलता हूं कि राशियों के बारे में जब मैं बात करता हूं तो बहुत ज्यादा बोरियत मुझे महसूस होती है, क्योंकि इसमें डेट वाइज बात करनी पड़ती है, ये तारीख, वो तारीख, वो सन, ये सन, फलाना ढिकाना। लेकिन जो हमारे वैसे वीडियोस होते हैं उसमें तो फ्रीली बोलते जाओ, बोलते जाओ, बोलते जाओ, बोलते जाओ, लेकिन इसमें तारीख के हिसाब से बात होती है। तो पूरा चिट्ठा आप लोगों के लिए तैयार है। और इसमें जो राशियां हैं जिनकी शादी हो सकती है, कौन कौन सी ऐसी राशि वाले लोग हैं और कौन कौन से ऐसे एसेंडेंट वाले लोग हैं, उनकी बात करते हैं। लेकिन उससे पहले कुछ खास बातें कर लेते हैं। जैसे जुपिटर 22 अप्रैल 2023 तक पाइसिस साइन में है। जुपिटर 22 अप्रैल 2023 तक पाइसिस साइन में है। इसके बाद जुपिटर एरीज साइन में आ जाएगा। तो जुपिटर जब 22 अप्रैल 2023 के बाद जब एरीज साइन में आएगा तो बहुत सारे लोगों के चार्ट में शादी का योग बन जाएगा। लेकिन उससे पहले भी कुछ शादी के योग बने हुए हैं, यानी जिनके चार्ट में जुपिटर पहले से ही पाइसिस साइन में है उनकी kundali में शादी के योग पहले से बने हुए हैं। और ये जो योग हैं ये 22 अप्रैल 2023 तक रहेगा। लेकिन उसके बाद जुपिटर जब एरीज में चला जाएगा तो दूसरी जो राशियां हैं उनकी kundali में शादी का योग बन जाएगा। लेकिन समझने वाली बात यह है कि राहु ऑलरेडी मेष राशि में है, यानी राहु मेष राशि में पहले से ही है और राहु यहां पर 12 अप्रैल 2022 से लेके 30 अक्टूबर 2023 तक रहेगा। इसका मतलब राहु ऑलरेडी मेष में है, यानी एरीज में है, और आपका केतु लिब्रा साइन में है। उसके बाद केतु वर्गो में चला जाएगा और राहु मेष राशि से मीन राशि में चला जाएगा, राइट।
तो राहु जब मेष राशि में है और उधर से जुपिटर भी मेष राशि में आ जाएगा, यानी 22 अप्रैल 2023 के बाद, और ये दोनों एक साथ कब तक रहेंगे? ये दोनों रहेंगे एक साथ 30 अक्टूबर 2023 तक, क्योंकि उसके बाद राहु मीन में चला जाएगा। तो राहु मीन की तरफ बढ़ रहा है और जुपिटर एरीज की तरफ बढ़ रहा है। तो यहां पर 30 अक्टूबर तक, यानी 30 अक्टूबर 2023 तक, 22 अप्रैल के बाद, 22 अप्रैल से लेके 30 अक्टूबर 2023 तक kundali में महासंकट योग बन रहा है। यानी आपकी kundali में जो योग बन रहा है उसको कहते हैं गुरु चंडाल योगा। गुरु चंडाल योगा यानी बृहस्पति और राहु का मिलन। बृहस्पति यानी गुरु, राहु यानी चांडाल। तो आपकी kundali में जब ऐसा योग बनेगा तो उस पीरियड में शादी में थोड़ी बहुत तकलीफ हो सकती है। तो बात करते हैं टॉरस राशि और टॉरस एसेंडेंट वालों की। टॉरस राशि और टॉरस एसेंडेंट की अगर हम बात करते हैं तो जुपिटर आपके 11th house में है, पाइसिस साइन में है, और यहां पर जुपिटर 22 अप्रैल 2023 तक रहेगा। इसका मतलब यह हुआ कि जुपिटर अगर 11th house में है तो वहां से जुपिटर का 9th aspect आपके 7th house में पड़ रहा है। 7th house में अगर जुपिटर का 9th aspect पड़ रहा है तो 7th house का संबंध मैरिज से है। तो kundali में शादी के योग चल रहे हैं। अगर आप कोई लड़की देख रहे हैं या लड़का देख रहे हैं तो आपकी kundali में शादी का योग ऑलरेडी चल रहा है। और एक चीज और बताता हूं मैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी kundali में गोचर के हिसाब से शादी का योग नहीं है, लेकिन उनके lagna chart, moon chart, chalit चार्ट के हिसाब से उनकी kundali में भी शादी का योग चलता है। ऐसा नहीं है कि मैं बता रहा हूं कि टॉरस वालों की शादी होगी, वर्गो वालों की होगी, दूसरों की नहीं होगी। अगर आपके बर्थ चार्ट में 7th house के लॉर्ड की दशा चलती है, 7th house का लॉर्ड अच्छी जगह प्लेस्ड है, कोई प्लेनेट अगर 7th house में प्लेस्ड है, उसकी दशा चलती है, तब भी आपकी kundali में शादी का योग बन जाता है। लेकिन आज हम राशियों के हिसाब से, गोचर के हिसाब से बात करेंगे। तो टॉरस वालों की kundali में अप्रैल 2023 तक शादी का योग चल रहा है। अगर आपने ऑलरेडी कहीं बात की हुई है तो ये पीरियड आपके लिए बहुत अच्छा है। फिर जो दूसरी राशि है वो है वर्गो। वर्गो राशि की अगर हम बात करते हैं तो जुपिटर आपके 7th house से ट्रांजिट हो रहा है। 7th house का संबंध ही मैरिज से है। 7th house में जुपिटर आया हुआ है और जुपिटर यहां से लाभ स्थान को भी देखेगा, थर्ड हाउस को भी देखेगा, फोर्थ हाउस का लॉर्ड है आपके 7th house में प्लेस्ड है और 7th house का भी लॉर्ड है। तो शादी के लिए बहुत अच्छा टाइम है। 22 अप्रैल तक शादी के लिए बहुत अच्छा टाइम है। फिर जो तीसरी जो राशि है वो है कैप्रिकॉर्न यानी मकर। मकर राशि में जुपिटर थर्ड हाउस से ट्रांजिट हो रहा है। थर्ड हाउस से अगर जुपिटर ट्रांजिट होगा तो जुपिटर का फिफ्थ एस्पेक्ट आपके 7th house में पड़ेगा। तो 7th house में अगर जुपिटर का एस्पेक्ट पड़ रहा है तो इसका मतलब ये शादी के लिए बहुत अच्छा टाइम है।
चौथी जो राशि है वो है पाइसिस यानी मीन। मीन लगन वाले, मीन राशि वाले इस पीरियड में शादी कर सकते हैं, क्योंकि जुपिटर का ट्रांजिट आपके फर्स्ट हाउस से हो रहा है, क्योंकि मीन राशि आपके फर्स्ट हाउस में आती है। तो 22 अप्रैल 2023 तक ये चार जो राशियां हैं ये शादी कर सकती हैं, इनकी kundali में अच्छा योग चल रहा है। अब जो दूसरी राशियां हैं उसकी बात करते हैं, और दूसरी राशियों का जो योग है वो 22 अप्रैल से लेके 31 दिसंबर 2023 तक रहेगा और इसमें जुपिटर ट्रांजिट हो रहा है एरीज साइन में, यानी 22 अप्रैल के बाद जुपिटर एरीज साइन में ट्रांजिट हो जाएगा और राहु ऑलरेडी एरीज साइन में इसको मिलेगा, तो kundali में गुरु चंडाल योग बन जाएगा। और ये गुरु चंडाल योग रहेगा आपका 30 अक्टूबर 2023 तक। उसके बाद 30 अक्टूबर 2023 तक ये गुरु चंडाल योग रहने वाला है, यानी काफी लंबे टाइम तक रहेगा। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, इतने महीने तक गुरु चंडाल योग आपके बर्थ चार्ट में बना रहेगा, क्योंकि राहु 12 अप्रैल 2022 से लेके 30 अक्टूबर 2023 तक मेष राशि में रहेगा और जुपिटर आपके मेष राशि में आ रहा है। तो इस पीरियड में गुरु चंडाल योग बनेगा। लेकिन इस पीरियड में ऐसी कौन सी राशियां हैं, कौन से लगन वाले हैं जिनकी kundali में शादी का योग शुरू हो जाता है। तो मेष राशि में गुरु ट्रांजिट हो रहा है, गुरु आपके फर्स्ट हाउस में होगा, गुरु का एस्पेक्ट वहां से सेवेंथ हाउस में पड़ेगा, तो शादी का योग आपकी kundali में बन जाता है। फिर जो दूसरी राशि है वो है जेमिनाई। जेमिनाई राशि वालों के लिए गुरु का जो ट्रांजिट है वो आपके 11th house से हो रहा है, यानी 11th house में आपके एरीज साइन आ रहा है। तो गुरु अगर 11th house से ट्रांजिट हो रहा है तो गुरु का 9th aspect आपके 7th house में पड़ रहा है, तो आपकी kundali में शादी का योग बन जाता है। फिर जो राशि है यानी सातवीं जो राशि है वो है लिब्रा। लिब्रा राशि वालों की kundali में 7th house से गुरु ट्रांजिट होगा। 7th house से 22 अप्रैल के बाद 7th house यानी एरीज साइन से गुरु ट्रांजिट होगा, तो आपकी kundali में शादी का योग बन जाता है। फिर जो चौथी राशि है यानी अगर सीरियल वाइज देखें तो आठवीं राशि, आठवीं जो राशि है वो है एक्वेरियस यानी कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के चार्ट से गुरु का ट्रांजिट आपके थर्ड हाउस में हो रहा है, यानी थर्ड हाउस में एरीज साइन आ रहा है, गुरु वहां से ट्रांजिट होगा। गुरु का फिफ्थ एस्पेक्ट आपके सेवेंथ हाउस में पड़ेगा, तो आपकी kundali में शादी का योग शुरू हो जाता है। लेकिन जैसे मैंने बताया कि 12 अप्रैल 2022 के बाद 30 अक्टूबर 2023 तक राहु मेष राशि में रहेगा और केतु आपका 12 अप्रैल 2022 से लेके 30 अक्टूबर 2023 तक लिब्रा साइन में रहेगा। उसके बाद केतु 30 अक्टूबर 2023 से लेके 18 मई 2025 तक वर्गो साइन में चला जाएगा।
यानी इस पीरियड में जब गुरु चंडाल योग बनेगा तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम रहेगी, लेकिन kundali में शादी का योग बनता है और आप अगर पहले से ट्राई कर रहे हैं, सोच रहे हैं, तो आपके लिए ये समय बहुत अच्छा है। सो गाइस, आज मैंने आपको बताया 8 राशियों के बारे में जिनकी kundali में शादी का योग बनता है। अगर आप भी जानना चाहते हैं अपने बर्थ चार्ट के बारे में या अपनी मैरिज के बारे में, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनली हमसे मिलना चाहें, तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू हमसे मिल भी सकते हैं, बात भी कर सकते हैं और गाइज आप हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.